Hello and welcome to vnids knowledge. आज हम मैथ्स कर रहे हैं। मैथ्स की वर्कशीट में है कलर द करेक्ट नंबर। तो यहाँ पे है इलेवन, तो हमें इस बॉक्स में देखना है जहाँ पे इलेवन है वहाँ पे हम फिल करेंगे कलर को। तो यहाँ पे है टेन, यहाँ पे है ट्वेल्व और यहाँ पे है इलेवन। तो हम इस तरीके से यहाँ पे इलेवन में फिल कर देंगे कलर्स, ठीक है। Then है टेन, तो जो टेन नंबर है यहाँ पे हमें दिखा दिखाया है ten, T E N ten, जो स्पेलिंग्स में दिया गया है, और यहाँ पे है वो उसका नंबर। तो ये है नंबर टेन, तो हम उस पर कलर कर रहे हैं। हमें इसी तरीके से नंबर को रीड करना है, नेम को, एंड then हमें यहाँ पे ये सारी चीज़ें फिल करनी है। जैसे कि है टू, तो हम यहाँ पे टू पे कर देंगे। Then है हमारे पास फोर्टीन, तो ये है F O U R four, fourteen, sixteen पे है तो यहाँ पे है वन सिक्स सिक्सटीन, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट पे है circle the greater number. Greater यानी कि बड़ा नंबर, जो नंबर बड़ा है उसमें हम जैसे नंबर वन पे है सेवन और नाइन, तो सेवन नंबर छोटा है पहले आता है, then उसके बाद आएगा नाइन नंबर। तो नाइन नंबर जो है वो है हमारा ग्रेटर नंबर, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे नंबर नाइन पे सर्कल करेंगे, ठीक है। Then है नंबर टू, एटीन और फोर्टीन। तो ग्रेटर नंबर फोर्टीन पहले आएगा, एटीन बाद में आएगा, और जो बाद में आ रहा है वो है ग्रेटर, तो एटीन पे हम सर्कल कर देंगे। Then है थ्री पे ट्वेंटी और ट्वेंटी एट, तो ऑफकोर्स ट्वेंटी लास्ट आता है, ट्वेंटी पहले आ जाता है, तो ट्वेंटी एट पे सर्कल कर दिया। Then है नंबर फोर, फोर्टी और फोर्टी फोर, तो यहाँ पे फोर्टी फोर पे हमें सर्कल करना है। Then है number five, five to fifty two and five nine fifty nine, तो यहाँ पे हम फाइव नाइन फिफ्टी फिफ्टी नाइन पे हम लोग सर्कल कर देंगे। Then है सर्कल द स्मॉलेस्ट नंबर। अब जो कहा कहा गया था हमें लास्ट, उससे बिल्कुल अपोजिट करना है, यानी कि जो छोटा नंबर है उसको सर्कल करेंगे, बड़े नंबर को रहने देंगे। स्मॉल यानी कि छोटा, तो नंबर वन पे सेवन छोटा है, सेवनटीन बड़ा है। नंबर टू पे है forty three and forty eight, forty three छोटा है। नंबर थ्री पे है फोर्टी और नाइन्टी, तो फोर्टी है वो छोटा नंबर है। Then है नंबर फोर पे five to fifty two, two to twenty two, तो ट्वेंटी टू हमें छोटा है तो उस पर सर्कल करना है। Then number five, fourteen and four, तो यहाँ पे हम फोर पे सर्कल करने को बच्चे को सिखा सकते हैं। Then next नेक्स्ट हमारे कंप्लीट the pattern. अब जो ये सारी चीज़ें जो ऑब्जेक्ट्स दी गया है, जैसे कि यह ट्रायंगल है, सर्कल है, ट्रायंगल है, सर्कल है, ट्रायंगल है। तो ट्रायंगल के बाद क्या है? सर्कल। ट्रायंगल के बाद क्या है? सर्कल। तो ट्रायंगल के बाद हमें यहाँ पे बच्चे को सर्कल करवाना है। उसी तरीके से ये जो बॉक्स दिए गए हैं वो एक प्लेन बॉक्स है, एक डिज़ाइनर है, लाइनिंग वाला है, एक प्लेन है, एक लाइनिंग वाला है। तो हम यहाँ पे बच्चे को ये प्लेन बॉक्स करवाएंगे। Then star है, ट्रायंगल है, स्टार है। तो हम यहाँ पे स्टार के बाद ट्रायंगल दिया गया है, तो यहाँ पे लास्ट स्टार आया है, तो यहाँ पे हम बच्चे को ट्रायंगल करवाएंगे। Then है स्माइली, चोटी वाला और बिना चोटी का। इस तरीके से हम यहाँ पे चोटी वाला है, उसके बाद बिना चोटी का है, तो यहाँ पे बिना चोटी का है तो उसके बाद आएगा स्माइली, चोटी बनाकर दे देंगे। Then ice cream, ice cream cone और आइसक्रीम दी गई है, कॉर्न है और कैंडी है, तो कॉर्न है कैंडी है, कॉर्न है तो कैंडी आएगी। यहाँ पे हमें उल्टा यू बना के लाइन करके इस तरीके से बच्चे को सिखा देना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट नंबर फाइव पे हमें है count the dots and write in number. ये जो पैटर्न दी गई है उसके अंदर जो डॉट्स दिए गए हैं उसको हमें काउंट करके यहाँ पर जो ब्लैंक दी गई है उसके अंदर उसका टोटल नंबर हमको फिल करना है। जैसे one two three four five six seven eight, eight nine ten, तो हम यहाँ पे टेन लिखवा देंगे। Then next one two three four five six seven eight, तो यहाँ पे हम एट लिखवा देंगे। चलो next complete backward counting. Backward का मतलब होता है पीछे से शुरू करना। जैसे कि है वन टू ट्वेंटी, इसलिए हमें ट्वेंटी टू वन का यहाँ पे कंप्लीट करके देना है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे ट्वेंटी, नाइनटीन, एटीन, सेवनटीन तो दिया गया है, सिक्सटीन, फिफ्टीन, फोर्टीन दिया गया है, थर्टीन, ट्वेल्व, इलेवन दिया गया है, टेन, नाइन, एट, सेवन दिया गया है, सिक्स, ठीक है, फिर है फाइव दिया गया है, फोर, थ्री, टू और वन हमारे पास है दिया गया। इस तरीके से हमें ट्वेंटी टू वन पे कंप्लीट करना है, उसको बोलते हैं backward counting. Next मिसिंग नंबर्स है यहाँ पे, राइट मिसिंग नंबर्स। तो हमें यहाँ पे जो भी नंबर मिस है, मतलब कि यहाँ पे ब्लैंक दी गई है, उस जगह पे हमें ये कंप्लीट करवाना है। फिफ्टीन दिया गया है, उसके बाद ब्लैंक दी गई है तो यहाँ पे आएगा सिक्सटीन, फिर ब्लैंक है सेवनटीन, फिर एटीन दिया गया है, फिर यहाँ पे हमें नाइनटीन करवाना है। Then to three और बाकी सारी ब्लैंक है तो टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट एट नाइन टेन और दो ब्लैंक दी गई है इलेवन ट्वेल्व। अब यहाँ पे क्या है, पहले ही ब्लैंक है और बाद में नंबर है, तो कैसे पता चलेगा? जैसे हमने आगे सिखाया था ना बैकवर्ड काउंटिंग, वो करवानी है। थर्टीन है तो उसके पहले आएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व से पहले इलेवन, और यहाँ पे आफ्टर नंबर यानी कि फॉरवर्ड काउंटिंग करनी है, तो यहाँ पे फोर्टीन के बाद आएगा फिफ्टीन। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हमें बच्चों को याद करवानी है। तो एट के पहले सेवन, सेवन से पहले सिक्स, यहाँ से बैकवर्ड काउंटिंग करवानी है और एट के बाद फॉरवर्ड काउंटिंग करवानी है। तो एट नाइन टेन, तो ये सारी लाइन कंप्लीट हो गई, ठीक है। नेक्स्ट then है हमारा क्वेश्चन नंबर एट है यहाँ पे, राइट इन फिगर्स। फिगर्स का मतलब होता है ये है नंबर नेम्स और यह हमें यहाँ पे नंबर्स लिखने हैं। बच्चे को अलग-अलग तरीके से बताया गया है, कहीं पे इस तरीके से आएगा write in numbers, write in number names, तो ये दोनों तरीके से पूछे जा सकते हैं। यहाँ पे हमें फिगर्स में लिखना है, ये है टू तो हमें यहाँ पे लिखवाना है टू, then है एट तो यहाँ पे लिखवाना है eight, eleven one one eleven, sixteen one six sixteen, twenty two zero twenty, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पे हमें मिला है राइट इन वर्ड्स। अच्छा, तो हमें यहाँ पे क्या करना है, जिस तरीके से वहाँ पे नंबर नेम्स दिए गए हैं, यहाँ पे नंबर्स दिए गए हैं। अब इसका स्पेलिंग लिखना है, उसको वर्ड में कैसे लिखते हैं, स्पेलिंग कैसे लिखते हैं और नंबर नेम किसे कहते हैं, इन सारी चीज़ों का एक ही मतलब होता है, किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे है सेवन, तो हम लिखेंगे S E V E N seven, then है nine, N I N E nine, then है twelve, T W E L V E twelve, फिर है sixteen, S I X T double E N, nineteen, N I N E T double E N, nineteen, ठीक है। नेक्स्ट then है राइट ऑर्डिनल नंबर नेम्स। तो यहाँ पे है फिफ्थ, तो इस तरीके उसको नंबर में ऐसे लिखते हैं और नंबर नेम्स में उसको नंबर नेम्स नहीं बोलेंगे, ऑर्डिनल बोलेंगे, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे लिखेंगे F I F T H तो बन जाएगा फिफ्थ। फिर है first, F I R S T first, then है third, T H A R T H I R D third.